Hello friend, welcome to my channel let's learn zoology. दोस्तों, आपके लिए लेकर हम एक बार फिर से आ चुके हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज previous year के जो पेपर हैं, ठीक है। आइए देखते हैं। इससे पहले हम पार्ट वन लेकर आ चुके हैं, आइए हम देखते हैं उसके बाद के फिफ्टीन क्वेश्चन जो करा चुके हैं उसके बाद के क्वेश्चन जो हमारे हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपको दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पे, देखिए क्या लिखा हुआ है, rate of heart beat in frog is. बताया गया है कि जो फ्रॉग होता है यानी कि मेढक जो होते हैं, ठीक है, उनमें जो हार्ट बीट होती है कितनी होती है पर मिनट, तो आपको बताना है क्या कितनी हो जाएगी। देखिए दे रखा हुआ sixty four time per minutes and seventy two time per minutes and seventy five time per minutes and fifty time per minutes. तो इसके सही आंसर की बात करें तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, वन, यानी कि सिक्सटी फोर टाइम पर मिनट। ठीक है दोस्तों, आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की अगर बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है which one is an echinoderms. मतलब क्या हुआ, इनमें से जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से आपको बताना है कि फाइलम इकाइनोडर्मेटा का कौन सा मेंबर है। तो दोस्तों देखिए आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। सी एनिमोन पहला दे रखा है, दूसरा क्या दे रखा है सी पेन दे रखा है, तीसरा दे रखा है सी कुकुम्बर दे रखा है, तो तीसरा सॉरी चौथा दे क्या दे रखा है सी लिली। तो इसके सही आंसर की अगर हम बात करें तो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी कुकुम्बर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये दो क्वेश्चन हमारे क्लियर हो जाते हैं। आइए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है होगा एटीन नंबर का, जो कि आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे, दे रहा है। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, एटीन नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, एक मिनट दोस्तों, एटीन नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है the yolk sac in the mammals is. जो मैमल्स होते हैं उनमें योक सैक कैसा होता है, तो आपको बताना है। जो मैमल्स होते हैं उनमें योक सैक कैसा होता है। सही आंसर की अगर बात करें तो देखिए लिखा है, क्या लिखा हुआ है, वेस्टिजियल स्ट्रक्चर, दूसरा दे रखा है डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर, तीसरा दे रखा है सिक्रीटरी स्ट्रक्चर और चौथा दे रखा है एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर। ठीक है, तो इसके सही आंसर की अगर हम बात करें दोस्तों तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर टू, यानी कि डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर हो जाएगा इसका। ठीक है दोस्तों, आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। अगर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात करें तो यहाँ क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है, which is an hermaphrodite form. इनमें से जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से हर्माफ्रोडाइट कौन सा एनिमल है, यानी कि हर्माफ्रोडाइट, हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है ऐसे एनिमल जिनकी बॉडी में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं दोनों, ठीक, <clears throat> यानी कि मेल और female both type of reproductive organs found in the same body. Clear दोस्तों, ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी कि हर्माफ्रोडाइट का मतलब क्या हो गया है। तो ऐसे एनिमल जिनकी बॉडी में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दोनों पाए जाते हैं, वो एनिमल क्या कहलाते हैं आपके? हर्माफ्रोडाइट। तो देखिए जो आंसर इसके दे रखे हैं क्या, पहला लीच दे रखा है, दूसरा दे रखा है स्कैरिस दे रखा है, तीसरा क्या मॉस्किटो दे, दे रखा है, और चौथा क्या दे रखा है आपका आंसर कॉकरोच। तो इसके सही आंसर की बात करें तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? लीच। लीच एक ऐसा एनिमल है जो हर्माफ्रोडाइट होता है। और स्कैरिस की अगर बात करें तो स्कैरिस क्या होता है? मेल और फीमेल होते हैं, कॉकरोच भी मेल और फीमेल होता है, और मॉस्किटो भी मेल और फीमेल होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 आपको क्लियर हो चुका होगा। आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। अगर क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो क्या दे रखा है, लिखा हुआ है मेढक की आठवीं कपाल तंत्रिका मस्तिष्क को किस अंग से जोड़ती है? मतलब क्या हुआ, eight cranial nerve frog connect the brain to, मतलब जो ब्रेन की आठ नंबर की जो क्रेनियल नर्व है, सॉरी फ्रॉग की जो मेढक जो होता है, फ्रॉग जो होता है, इसमें आठ नंबर की जो क्रेनियल नर्व है वो ब्रेन से किसको जोड़ती है? तो यह आपका आंसर की बात करें तो यहाँ पे आंसर नोज दे रखा है, ईयर्स दे रखे हैं, टंग दे रखी है, फायरिंग दे रखी है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर टू, यानी कि ईयर्स, ईयर्स को कनेक्ट करती है। ठीक है, तो आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। अगर ट्वेंटी वन की हम बात करें यहाँ पे तो ट्वेंटी वन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है देखेंगे। ट्वेंटी वन में लिखा हुआ है main bone of mammalian pectoral girdle is. तो मैमेलियन में जो मेन बोन होती है उसमें पेक्टोरल गर्डिल होती है, कौन सी होती है उसको बताना है आपका। इलियम होती है या फिर कैराकॉइड होती है या प्यूबिस होती है या फिर स्कैपुला होती है। तो अगर सही जो मेन बोन है गर्डिल में जो पाई जाती है उसको क्या कहते हैं? स्कैपुला। स्कैपुला के नाम से जानी जाती है। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपका क्लियर हो चुका है। आइए हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करें तो आपको दे रखा है, क्या दे रखा है यहाँ पे? मोनोकॉन्ड्राइल, ठीक, या फिर कह सकते हो मोनोकॉन्ड्रिलिक इसे पढ़ेंगे, ठीक, monocondylic membranous toothless skull is found. Monocondylic membranous toothless skull is found, यानी कि क्या हो जाएगा, मोनोकॉन्ड्रिलिक कह सकते हो, मोनोकॉन्ड्रिलिक जो membranous toothless skull is found किसमें पाई जाती है तो आपको बताना है। वायरनस होता है या फ्रॉग होता है या पिजन होता है या फिर मैन, इस टाइप का जो आपका है टूथलेस स्कल पाई जाती है, किसमें पाई जाती है। तो सही आंसर की बात करें तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, वायरनस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का वायरनस हो जाएगा। वायरनस की अगर बात करें, सॉरी दोस्तों एक क्वेश्चन थोड़ा सा गलत हो गया है ट्वेंटी थ्री पे। ट्वेंटी थ्री की बात करें तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा पिजन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर जो है क्या हो जाएगा, पिजन हो जाएगा। आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। अगर ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करें तो आपको स्क्रीन पे क्या दिखाई दे रहा है, digital formula of four limbs in the frog is. तो डिजिटल फार्मूला बताना है फोर लिम्स का, किसमें, फ्रॉग में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आपको चार ऑप्शन दे रखे, चारों ऑप्शन में देखिए क्या लिखा हुआ है, zero two two three three और दे रखा zero three two three three और तीसरे पे दे रखा zero two three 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 और चौथे पे दे रखा zero three three two three. तो इसके सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा question number sorry answer number one.
ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हो चुका है आपका। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की बात करें तो क्या दे रखा है, the larva of honey fly house fly is called. दो लार्वा हाउस फ्लाई का होता है उसको किस नाम से जानते हैं हम? तो इसके लार्वा की बात करें यहाँ पे हनी सॉरी हाउस फ्लाई की, तो हाउस फ्लाई का जो लार्वा है किस नाम से जाना जाता है? निम्फ के नाम से जाना जाता है, या फिर इमैगो के नाम से जाना जाता है, या फिर मैगट के नाम से जाना जाता है, या फिर टम्बलर के नाम से जाना जाता है। तो सही इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर जो होगा आपका क्या हो जाएगा, मैगट लार्वा होता है। तो हाउस फ्लाई का जो लार्वा होता है आपका वो किस नाम से जाना जाता है? मैगट लार्वा के नाम से जाना जाता है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव भी आपका क्लियर हो चुका है। आइए हम चलते चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे, जो आपकी स्क्रीन पे दिखाई देने लगा है। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है आपको क्या दिखाई दे रहा है, the most crucial role in water cyclic is played by. क्या मतलब हुआ? तो जल चक्र में प्रमुख भूमिका है किसकी है ये आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा, इसके सही आंसर की डायरेक्टली हम बात कर लेते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा वन, वन हो जाएगा इवापोरेशन वाटर सीट्स। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इवापोरेशन वाटर सीट। ठीक है, तो आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करें तो क्या लिखा हुआ है, lateral ventricles communicate with the dio diocoel through. तो लेटरल वेंट्रिकल होता है डायोसील में किसके द्वारा कनेक्ट होता है, तो किसके द्वारा हो जाएगा, तो इसका आंसर अगर हो जाएगा क्या, आंसर की बात करें यहाँ पे ट्वेंटी सेवन नंबर के, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा देखेंगे, देख लेंगे, सारे आंसर देख लेंगे। लिखा हुआ है फोरामेन मैग्नम, ठीक है, दूसरा दूसरा दे रखा है foramen of Monro, sorry Monro पढ़ते पढ़ेंगे, ठीक है। और इसका तीसरा दे रखा है फो, फोरामेन ऑफ मेगेंडाई, ठीक, मेगेंडाई हो जाएगा। और चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, अब चौथा ऑप्शन क्या है, एप्टूलर सॉरी एबटूरेटरल फॉर्मेन, ठीक, एप्टूरेटरल फॉर्मेन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे सीधे। इसका सही आंसर की बात करें तो क्या दे रखा है यहाँ पे, फोर फोरामेन ऑफ मैग्नम। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फोरामेन ऑफ मैग्नम हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की अगर हम बात करें तो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है आपका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या लिखा हुआ है, in which geographical realm India has Pakistan are included. बताया गया है जो कौन सी जियोग्राफिकल रिलीम है जिसमें कि इंडिया एंड पाकिस्तान का भौगोलिक परिमंडल कहते हैं, या फिर किस पर कह सकते हो किस जियोग्राफिकल रिलीम के अंतर्गत इंडिया और पाकिस्तान आते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आपका दोस्तों <clears throat> क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका कुछ सही आंसर जो हो जाएगा ट्वेंटी एट का क्या हो जाएगा, ओरिएंटल रीजन। जो ओरिएंटल रीजन होता है इसी में ये दोनों इंक्लूडेड हैं आपके हमारा इंडिया और क्या पाकिस्तान। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे। अगर ट्वेंटी नाइन की बात करें क्या लिखा हुआ है, हिंदी में भी देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। कोशिका भित्ति में अत्यधिक मात्रा में पाया जाने वाला वसा का प्रकार है, ठीक, कौन सा आपको बताना है। जो सेकंड दूसरी टाइप देख लेते हैं। The kind of lipids that is most abundant in the cell membrane is. तो जो सेल मेम्ब्रेन होती है इनमें कौन सा लिपिड अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सही आंसर की बात करें तो देखिए चार ऑप्शन आपके दे रखे हैं, चार ऑप्शन इसके क्या दे रखे।